सर्वप्रथम स्लीप डिस्ट चाहा आजार है याद जवल जवल पन्ना स्टक्की लोग हे प्रार्थमिक उप्चार बदेतीनी पूर्ण पने बरे होता है मझे आपन कसा बसावा, कसा उबरावा, वा कसा काम करावा इस्पेशली वजन कसा उसला हुआ, यहाब आपतित आपन कही नियम और डिसिप्लेंट मझे आपन आपने सवय सुधारन आवश्यक है रस्ते आवर खड्यासने, छोटे-छोटे इंज्यूरीज होने त्यामोल आपने कमरेला जो तान पड़तो, जे शोक्स पड़तो त्यामोल आपलेला कमबर दुखी चात रासू शबतो अपलेला सोबत इथे उपस्ते ताहेत पुण्याचे प्रख्यात अस्ति रोग तद्या डॉक्तर गणे सिंग चभाण नमस्कार सर, डीजिटाल प्रभात मधे तुमचा स्वागत करते सर, प्रत्तिक जन आयूशात, जिवनात कदीना कधी गुडगे दुखी किवा कमबर दुखी सारके आजारा तुन जात अस्तो तरमा कमबर दुखी ची मुल लक्षन कारणा कायत आनि तैस बरोबर इतर मनकेंचा आजारां विशाई काय सांगा कमबर दुखी ही साधरन ता अपन लोवर बैक मंजे कमबर ची आजार जला आपन लंबार स्पाइन आस इंगलिश मदे मंटो याच्छा आजारा आवर आपन ब्रोडली विचा विचार करतों कमबर दुखी ची कारणा ही सरवात कौमन रिजन मंजे कौमन कारण हे पन तैस स्लिब डिस्क मंजे मंगे तली चकती सरकने पन तैसी हों कमबर दुखी होनाच्य इतर करणा सुधा है मंजे जसे आपले जॉइंट्स असता शहरा मदे संध्य असता ताशे मंगे चा आत्मदे छोटे जॉइंट्स तेला अपन फैसेट ज्उइंट्स यह शुआ देनन दी जीवनात अपलेला सनायून चे किमा लिगमेंट्स या माइनर इंजूरीज मंझे अपन तेला फंक्शनल बैक्पिन मंटो मंझे अपलेला रस्ते अवर खड़े असने चोटे-चोटे इंजूरीज होने त्या मुझे अपलेला कंबर दुखी चे इतर कही क वन्हें थिसूरते पूलेज बारी चोट चर्शनल ने चे त्यान देख़ाने थिसूर्फ फ्रैक्चार यह जान और दाव यून मंझे अमद फ्रैक्चर होने ची शक्यता इसते तैना तर कही घंबिर सवरुप चा जा आजार मंझे इंफेक्षिन तीबर्कुलस असनल तो प्राइमरीली मनके चाहत मदे क्यों बाहरस तो परन्तु यह सर्वन मदे स्लिप डिस्क हाजार हा सरवात कॉमन आहे और तेची लक्षन हे कंबर दुखी शिवाय पाया मदे जे तेचा नरुस मदे मज्जा रजू मदे उन जे दुखना आहे खाले दावतला आपन कॉमन ल काय उपाय के लिए पाई जे कि मा क्या काय जी आतली पाई जे कबर दुखी हा विश्ए बंजए कंबर दुखी होनाची मूर करान जसा आपन चर्चे के लिए कंबर दुखी का होते करान की अँची कमबर दुखी हे तुमचे सनायू तैंचे ligaments और हड़ फॉर्ड यहुं ए आपन कसा बसावा, कसा उबरावा, वा कसा काम करावा, इस्पेशली वजन कसा उसलावा, यह वापतित आपन कही नियम और डिसिप्लिन आपने आपले सवई सुधारना आवश्चे कहे हैं. आपने एक विशाद से मांटो कि, सीट स्मार्ट, लिफ्ट स्मार्ट, एंड वर्क स्टैंड स्मार्ट, आपन बस्तन ना ही मनके ची परिस्तित्या है, यह ताट असने वा सरण आवश्चे कहें, तुम्चे कम्रे चा वाकाला भागे, अर्गोनोमिकली तुम्सा जो कर रहते ला सपोर्ट असना आवश्चे कहें त्यान अंतर वाम करने, है सुद्ध आवश्चे कहें, जैसे योगासना, मनके चे वाम, इत्यादी तुम्ही नेमित के लाते हुश्चत, इवन इंडियन पद्धती चे वाम्स कहें है, मनझे योगासना, जात कम्रे चे तुम्चे स्नायू बढ़काट होता, ते सुद्ध त तो असा आजार नहीं है कि जो आपले ला कही विशिष्टे इंफेक्शन मुले कि आपले आहरा मुले होना रहे, इट प्योरली मेकनिकल प्रब्लम, मनझे अपले मनके मदे एक चक्ति असते, और त्या चक्ति ला अपन डिस्क, ती चक्ति जेवाँ सरखते मनके मद होन, ते मागे शरक्त, तो फुगिर भाग मागे मज़ा रजूला दाब देयाला लगटो, तेमा अपन असा समस्ता की अपले चक्ति सरक्ट अरा आजरा आला अपले लक्षन सुरू होता, तेमा अपन तेला स्लिप डिस्क असा जाते, तो वा जेवां ते त्रास अपलेला असा होतो, तेमा आपलेला पेन जासता, तेमा अपलेला पास ना खाले जाता, आशा प्रकर आपलेला कमबर दुखी, और मनकेतला पेन, और नौर मतलब पेन जरू ज़र जबें, यह दो नियुशक तो. सर्वप्रथम स्लिप डिस्क जा आजारा बदल मनझे स्वरो पानुसा ते जा उप्चार पद्धत ठरलेला, तर देतले प्राथमीक मना कि मा विना शस्तरफ रिया और शस्तरफ रिया, यह तीन स्टेजुस बदल काई सांगाल, आपली जी पद्धत है कि विना शस्तरफ रिया स्लिप डिस्क प्रकार जो आए, कमी अधिक प्रमानात होतास तो, सर्वप्रथम स्लिप डिस्क जा आजार आए, यह जवल जवल पन्ना स्टक्की लोग, है प्रार्थमीक उप्चार पद्धत नी पूर्ण पने बरे होतात, तना वेदना शमाग गोल्या, फिजियो थेरपी वहे इतर पूरक ट्रीटमेंट अपन जर दिलें, तो तना बरे जनांचा आजार तीथेज कमी होता हो, काई प्रमानात तना बेडरेश्ट पन गहावी लगतें, पास, दहा, पंदर दिवस, तना अंतर जर स्लिप डिस्किमा चक्ति सरकना याचा प्रकार कमी असे, तो तुम आठोडे, तेमा दीड मैना त्याची लक्षणा बंद होत नहीं, वह ते वाड़त वाड़त जाता, तेमा ते एक प्रकार चा अलार्मिंग साइन अपन माटो, तेला गंभीर सरुप दिशक्तो, त्या आक्षणी तुम्ही डॉक्टरांची संपर्ग केला पाएजे, स्लिप स्लिप डिश चा आजार अशी रिलाटेट, सर्व गोष्टी, मैंजे जक्ती कुडे सरक लिल्या है, मज्जर अजिन्द वर कुठे दाब आलेला है, अणि स्लिप डिश शिवाए दूसरे का आजार, त्या मनके चा दुखने आला कारणी भूत, आहेत का हे सुद्धा आपन आपन चर्चा करूया विना श्रस्त्यक्रिया उप्चार पद्धति मदे, आपन सर्व प्रतम है बगुया कि जर चक्ती सरक लिल्या सेल, और मज्जर अजिवा दाव आलेला सेल, तो एक मैकनिकल प्रोब्लेम है, आपन दोन गोष्टी कराई चा या केस मदे, आपन तो आपन अपन या केस मदे, अम चई थे आम एक ओजोन थेरपी-चे इंजेक्शन, या केस मदे जासता हो अपर तो, या सधर्यत परेशचीजीत, ओजोन धे मदे अँ डिस्च चे आउत मदे, एक ग्यास इंजेक्शन देतो, तहला अमेडिकल ग्रेड ओजोन मन्ता है, तहा ग ब्रकार स्ताथ मनगे फोड़ी सीस रखने, पुड़ी पने डीस ही बाहरे ने, हर्नियेटेटेच के आफ्रोड़ी डीस्स, क्यों अश्य प्रकारे ते डीस्स चा कुठलया भागा आता अनि कशा प्रकारे ती शरकली जैए प्रकारे ते अला आपन डिफाइन करता तो, तेला ठरो तो कायते, त्यात आपन त्या गैस सा उपयो करून, त्यात ली जी सक्ती सरक्ली लेसे ता भाग, आपने ला काई प्रमाणा थी फूगीर भाग कमी करता है तो, तसे एपिडूरल इंजेक्शन, जात एक फोरामेनल एपिडूरल, मंझे तुम्चा मनके चा त्या बाहर च अच्छन हे कमी होता है, त्या मोळे तुम्चा स्लिपडिस सात रास जो आहे, त्याचे मजजा रज्यूममदे असनारी जी प्रेशराइज जाले मोळे जे दूखना था, त्या आणि मूल करां, त्याचे मोळे ती मजजा रजू दाबलाएजे, त्याला अपन इथे ट्री अचे तुन विनाश अस्त्यक्रिया उप्चार पद्धति ने उप्चार करता है उशर्कत, परन्तु जे माँ काई विशिष्ट पद्धति मदे अपलेला यह उप्चार करून सुद्धा, कि माँ खुप मोठ्या प्रकारची जर चक्ति सरख लिले असेल, और मजजा रजिन परन्तु बर्याच्य प्रमानात अपन यह उप्चार तरना करू शकतो, स्लिप डिस्ट चे अज अज अपन कंबर दुखी स्लिप डिस्क आणि मनक्याचे आजार यह विश्याई उप्पयोक्त महीती डॉक्टर गनेशिंग सभान यहांचा कोड़ून आपन जानूं घेतलि अशप्रकारे सांधे दुखी मनक्याचे आजार यह विश्याई वर अपन चर्चा करतस रहूं भेटू यह उडिल भागा तूरतास धन्यवाद